आप यदि कतर में रहते हो और कतर के खबरों से पल पल के लिए अपडेट रहना चाहते हो तो ये वीडियो को पूरा देखिए और यदि चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों अपनी चैनल पे मैं कतर के रिलेटेड हमेशा वीडियो को अपलोड करते रहता हूँ, कतर की जानकारी हमेशा देता रहता हूँ। तो दोस्तों सबसे जो बड़ी अपडेट जो कतर से आ रही, सबसे पहली News जो आ रही कतर से, वो दोस्तों यदि वहाँ पे जैसा कि पता आपको कोविड नाइन्टीन को लेकर वहाँ पे कर्फ्यू लगा हुआ है, तो वहाँ पे दोस्तों भीड़ लगाना वहाँ पे वर्जित का माना गया, तो दोस्तों भीड़ लगाने की गवर्नमेंट वहाँ मना की है। तो दोस्तों इसके लिए यदि कहीं पे आप ऐसा देखते हैं तो दोस्तों उनके लिए कतर गवर्नमेंट ने एक टोल फ्री नंबर जारी किया जिन पे आप कॉल करके उनका कंप्लेन कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप भी कहीं भीड़ भाड़ इलाका आप देखते हैं तो ट्रिपल नाइन पे आप कॉल करके उन लोगों का सभी पे आप कंप्लेन कर सकते हैं, इस पर तुरंत ही कार्रवाई की जाएगी। अगली जो खबर दोस्तों आ रही कतर से, वो काफ़ी अच्छी खबर आ रही दोस्तों। तो दोस्तों वहाँ पे कतर में जितने भी एक्सचेंज ऑफिस, जितने भी एक्सचेंज ऑफिस वगैरह है, सारे एक्सचेंज ऑफिस को खोलने का निर्णय कतर गवर्नमेंट ने कर ली कर लिया है। तो दोस्तों एक से दो दिन के अंदर सभी कतर जितने भी वहाँ पे एक्सचेंज ऑफिस है सभी ऑफिस खुल जाएंगे दोस्तों। तो अब जो भी मुल्क के आप रहने वाले हैं तो अपने पैसे को आप अपने देश, अपने मुल्क, अपने घर, अपने जितने चाहे पैसा उतना आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी खबर है, खास करके वर्कर के लिए जो दूसरे दूसरे देशों से जाकर वहाँ पे काम करते हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर है। तो दोस्तों ये हो गई दूसरी खबर। अब तीसरी खबर की यदि हम बात करें तो दोस्तों आपको बता दूं, कतर गवर्नमेंट ने डीजल को लेकर वहाँ के वहाँ के डीजल के दाम घटाने का वहाँ पे डिसीजन लिया है। तो दोस्तों कतर कतर जो पेट्रोलियम है उन्होंने डीजल के दाम में 25 दिरहम कम करने का फैसला किया है। तो दोस्तों अब डीजल में 25 दिरहम कम किया जाएगा। तो दोस्तों ये थी तीन अपडेट। अब हम बात करते हैं वहाँ के जो कोरोना वायरस संक्रमित लोगों की संख्या कितनी है। तो कतर में दोस्तों एक्टिव की संख्या जो कोरोना वायरस एक्टिव केसेस है वो है तेईस हज़ार छः सौ चौबीस। डेथ की बात करें तो वहाँ पे डेथ की संख्या हो गई है चौदह, और यदि रिकवर की बात करें तो वहाँ रिकवर की संख्या हो चुका है अट्ठाईस सौ चालीस। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट थी तो जो कतर से आ रही थी। आपको वीडियो कैसी लगी हमें Comment करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आने पे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो मिलते हैं साथ ही उसी तरह के नेक्स्ट वीडियो को लेकर, तब तक जय हिंद, अल्लाह हाफिज़।